तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Learn Basics में, मैं हूं vishvaa। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि clipboard का यूज कैसे करते हैं Microsoft Word में। ठीक है, तो पहले तो समझ लेते हैं clipboard होता क्या है। जब भी हम कुछ कॉपी करते हैं तो वो जाकर के clipboard में सेव हो जाता है। तो जब आप कहीं पे कंट्रोल we यानी कि पेस्ट करते हैं तो वही चीज वहां पे पेस्ट हो जाती है। ठीक है, तो ये काम करता है आपके लिए clipboard. लेकिन अब मान लीजिए कि मैंने 1 कॉपी किया, उसके बाद मैंने 2 कॉपी कर दिया, तो 1 को अगर मुझे पेस्ट करना हो तो मुझे दोबारा से इसको कॉपी करना होगा। ठीक है, लेकिन अगर आप clipboard का यूज करेंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। आप जितनी मर्जी चाहें कॉपी चीजें जो भी आपने करी हुई है सब clipboard में सेव हो जाएगी और आप उसको अपनी चॉइस के हिसाब से कंट्रोल we यानी कि पेस्ट कर पाएंगे अपने पूरे डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी। ठीक है, तो कैसे करेंगे आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो इससे पहले कि वीडियो शुरू करूं, हिंदी और इंग्लिश दोनों प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। अब देखते हैं clipboard है कहाँ पे। तो clipboard देखिए, ये देखिए होम के जस्ट नीचे यहाँ पर ये clipboard है आपका। ठीक है, ये देखिए clipboard. अब इसके बगल में देखिए छोटा सा एक एरो बना हुआ है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड में नीचे एक विंडो आ जाएगी। ठीक है, ये देखिए मैंने क्लिक कर दिया और आप देख रहे हैं ये देखिए एक लेफ्ट हैंड साइड में ये विंडो यहाँ पे आ गई। अब देखिए जब मैं 1 कॉपी करता हूं तो देखिए क्या होगा। कंट्रोल सी से मैंने 1 कॉपी किया तो आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर 1 शो कर रहा है। ठीक है, उसके बाद मैंने 2 कॉपी किया तो ये देखिए यहाँ पर 2 शो कर रहा है लेफ्ट हैंड साइड में, दिख रहा है 2। ठीक है, उसके बाद मैंने 3 कॉपी किया तो ये देखिए लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर 3 शो हो रहा है। अब मान लीजिए कि मुझे 1 मतलब पेस्ट करना हो तो यहाँ पर मैंने कर्सर रखा, मुझे अगर 1 पेस्ट करना हो तो सिंपल मुझे जा करके लेफ्ट हैंड साइड में 1 पे क्लिक करना होगा और आप देखेंगे 1 यहाँ पे पेस्ट हो गया। अब मुझे 3 के आगे अगर 2 पेस्ट करना है तो सिंपल मुझे जाके यहाँ पे 2 पे क्लिक करना होगा और 2 देख रहे हैं यहाँ पे पेस्ट हो गया। तो जो जो भी आप चीज कॉपी करते जाएंगे वो सब यहाँ पर आपको शो होती जाएगी। अगर आपको सब चीज हटाना है तो सिंपल ये देखिए यहाँ पर क्लियर ऑल का फंक्शन दिया हुआ है। इस क्लियर ऑल पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी कुछ आपने यहाँ पर सेव किया होगा वो सब हट जाएगा यहाँ से। ठीक है, तो बहुत कमाल का फंक्शन है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि हमारे पास MS Word में बहुत लंबा डॉक्यूमेंट होता है तो हमें इन सब चीज़ों की बहुत जरूरत पड़ती है, यानी कि बार बार कॉपी करने की जो झंझट है उससे हम बच जाते हैं। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो comment section में कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then have a nice day, take care, bye bye.